Hello everyone, BSc second year की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम फिनोलों के बारे में चर्चा कर रहे थे और हम फिनोलों की रासायनिक अभिक्रियाओं में ऐसी अभिक्रियाएं पढ़ रहे थे जिनमें फिनोलिक समूह का ओ सिंगल बॉन्ड एच बंध क्रैक होता है, यानी कि इन अभिक्रियाओं में फिनॉल एच प्लस के रूप में प्रोटॉन मुक्त करता है और ये अभिक्रियाएं फिनॉल की अम्लीय प्रकृति से रिलेटेड होती है। और हमने इसमें सबसे पहले फिनॉल की अम्लीय प्रकृति के बारे में ही चर्चा की है। इसके बाद हम दूसरी रासायनिक अभिक्रिया की बात करेंगे, क्योंकि अम्लीय प्रकृति में हमने फिनॉल की धातुओं के साथ अभिक्रिया करवाई थी तो हाइड्रोजन गैस मुक्त हुई थी, ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ बेंजीन बनी थी और क्षारों के साथ क्रिया करके लवण बनाए थे। अब दूसरी अभिक्रिया के रूप में अपन लेते हैं एसिटिलीकरण। तो क्रियात्मक समूह में एसिटिल समूह यानी C H three C O समूह का प्रवेश एसिटिलीकरण कहलाता है। फिनॉल, फिनॉल में ओ सिंगल बॉन्ड एच समूह होता है, तो यहाँ से एच हट जाएगा और इसकी जगह पर आर सी ओ समूह यानी एसिल समूह प्रविष्ट हो जाएगा। तो इसके लिए हम फिनॉल की क्रिया एसिल क्लोराइड या एल्केनोइक एनहाइड्राइडों के साथ कर सकते हैं। तो जब फिनॉल की क्रिया हम एसिल क्लोराइड के साथ करवाएंगे आर सी ओ सी एल, तो यहाँ से एच और यहाँ से सी एल निकल जाएगा और आर सी ओ पर आपका फिनॉक्साइड अटैकिंग जाएगा। तो यानी फिनॉल में हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन एसिल समूह द्वारा हो गया, इसीलिए हम इसको एसिटिलीकरण कहेंगे और एच सी एल इस रिएक्शन में निकल जाएगा। अगर यहाँ एसिल क्लोराइड के रूप में हम एसिटिल क्लोराइड लेते यानी आर की जगह मेथिल समूह होता, तो फिर हम इस अभिक्रिया को एसिटिलीकरण कह सकते हैं, जबकि मेथिल के अलावा कोई अन्य एल्किल समूह होने पर इसको हम एसिलीकरण कहते हैं। अगर ये अभिक्रिया पिरिडीन की उपस्थिति में करवाई जाती है तो जो अपन के पास फेनिल एस्टर बनता है इसकी लब्धि बढ़ जाती है, क्योंकि अभिक्रिया थोड़ी उत्क्रमणीय प्रकृति की होती है। अतः पिरिडीन क्षार में ये जो सह उत्पाद के रूप में एच सी एल बन रहा है ये अवशोषित हो जाता है और अभिक्रिया अग्र दिशा में बढ़ जाती है और हमें फैलन एस्टर अधिक मात्रा में प्राप्त होता है। एसिल क्लोराइड की जगह हम एल्केनोइक एनहाइड्राइडों का भी यूज कर सकते हैं, R C O O C O R और प्लस ये फिनॉल हो गया अपना, तो यहाँ R C double O H, तो एच की जगह पर ये आर सी ओ वही एसिल समूह प्रविष्ट हो गया, तो R C O O C six H five plus यहाँ एच सी एल की जगह C H three C double O H हो जाएगा, तो हमें पुनः फेनिल एस्टर प्राप्त होगा। इस अभिक्रिया में हम सांद्र एच टू एस ओ फोर डाल सकते हैं जो इस तनु अम्ल को के जल को अवशोषित कर लेता है और अभिक्रिया अग्र दिशा में बढ़ेगी और हमें एस्टर की मात्रा अधिक प्राप्त होगी। तो इन अभिक्रियाओं को हम एसिलीकरण अभिक्रियाएं कहते हैं क्योंकि हमने एसिल क्लोराइड और एल्केनोइक एनहाइड्राइड का यूज किया है। एसिल क्लोराइड की जगह एसिटिल क्लोराइड और एल्केनोइक एनहाइड्राइडों में हम एसिटिक एनहाइड्राइड करवाते हैं, लेते हैं, तो यहाँ एसिटिल समूह फिनॉल के हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करता है, तब इस अभिक्रिया का नाम एसिटिलीकरण हो जाता है। अब हम अगली अभिक्रिया के बाद बारे में बात करेंगे, वो है बेंजोएलीकरण। बेंजोएलीकरण, इसमें फिनॉल की क्रिया हम बेंजोयल क्लोराइड के साथ करवाते हैं। ये C six H five C O C L benzoyl chloride का सूत्र है और ये H O C six H five aromatic वाले फिनॉल है। तो फिनॉल का एच और सी एल हट जाएगा, तो फिनॉल के एच की जगह पर ये बेंजोयल समूह प्रतिस्थापित हो जाएगा, इसीलिए हम इसको बेंजोएलीकरण कहते हैं। तो C six H five C double O C six H five plus A C L, तो प्लस ए सी एल, तो ये फेनिल और बेंजीन प्लस ओएट यानी बेंजोएट नाम का एस्टर बनता है। तो एसिल क्लोराइड या एल्केनोइक एनहाइड्राइडों के साथ जब फिनॉल की अभिक्रिया होती है तो वो एसिलीकरण, और जब बेंजोइल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया होती है तो हम इसे कहते हैं बेंजोएलीकरण। और अब अगली रिएक्शन का नंबर आता है ईथरीकरण। ईथरीकरण ये है। ईथरीकरण में फिनॉल के स्थान पर फिनॉल के सोडियम या पोटेशियम लवण का उपयोग किया जाता है। तो फिनॉल की क्षार के साथ अभिक्रिया करके हम इसको सोडियम या पोटेशियम लवण में परिवर्तित कर लेते हैं, Na plus H two O. अब ये सोडियम फिनॉक्साइड बन गया। इस सोडियम फिनॉक्साइड की अभिक्रिया हम एल्किल हैलाइड के साथ करवाते हैं।
तो ये एन एक्स निकल जाएगा। तो ये हमें प्राप्त होता है एल्किल फेनिल ईथर, जो एक मिश्रित ईथर है, और ये ईथर बनाने की विलियमसन अभिक्रिया भी कहलाती है, जिसको हम ईथरों के अंतर्गत भी पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से फिनॉल के सोडियम लवण, सोडियम फिनॉक्साइड या पोटेशियम फिनॉक्साइड की क्रिया जब एल्किल हैलाइड से करवाई जाती है तो एल्किल फेनिल ईथर प्रकार के मिश्रित ईथर हमें प्राप्त होते हैं और इस अभिक्रिया को हम ईथरीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अब अगला नंबर आता है F E C L three के साथ अभिक्रिया। तो फिनॉल उदासीन F E C L three के साथ भी अभिक्रिया करता है या अत्यंत दुर्बल F E C L three के साथ भी फिनॉल अभिक्रिया करता है। और भिन्न भिन्न प्रकार के फिनॉल F E C L three के साथ कुछ विशिष्ट प्रकार के रंग देते हैं, जिनके आधार पर उन यौगिकों की पहचान की जा सकती है। यानी कि इन इस अभिक्रिया का उपयोग हम फिनॉल के परीक्षण में भी करते हैं। तो जैसे फिनॉल की क्रिया उदासीन या दुर्बल अम्लीय F E C L three के द्वारा करवाएं तो बैंगनी रंग का विलयन प्राप्त होता है। फिनॉल की जगह कैटेकोल का उपयोग किया जावे तो हमें हरे रंग का विलयन प्राप्त होता है। अगर कैटेकोल के स्थान पर रिसोर्सिनॉल का उपयोग किया जावे तो हमें पुनः बैंगनी रंग का विलयन प्राप्त होता है। और यदि पायरोगेलिन का उपयोग किया, पायरोगेलोल का उपयोग किया जाए तो हमें लाल रंग प्राप्त होता है। और इन रंगों के आधार पर हम ये पहचान सकते हैं कि दिया गया यौगिक फिनोलिक है अथवा नहीं। इसके बाद हम आती है फिनॉल की जिंक चूर्ण के साथ अभिक्रिया। ये फिनॉल है, अगर इसको जिंक चूर्ण के साथ हम गर्म करते हैं तो बेंजीन बन जाती है। ये फिनॉल की ऑक्सीजन जिंक के साथ चली जाती है तो जिंक ऑक्साइड निष्कासित हो जाएगा और हमें एरीन यानी कि बेंजीन प्राप्त हो जाती है। इसके बाद है फिनॉल का अमोनिया के साथ अभिक्रिया। तो ये फिनॉल है और plus ammonia H N H two है, तो इसकी क्रिया हम निर्जल Z N C L two की उपस्थिति में 573 केल्विन ताप पर यदि कराते हैं तो एच ओ एच निकल जाएगा और हमें यहाँ से एनिलीन प्राप्त हो जाएगा। तो इस अभिक्रिया के द्वारा हम फिनॉल को एनिलीन में परिवर्तित कर सकते हैं। PCl5 के साथ अभिक्रिया, ये फिनॉल है, जब इसकी PCl5 के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो यह क्लोरोबेंजीन में परिवर्तित हो जाता है और P O C L three plus H C L साथ में इसके बनते हैं। ये क्लोरोबेंजीन पुनः POCl3 के साथ अभिक्रिया करता है। ट्राइफेनिल फास्फेट, तो C six H five O whole thrice P O four, तो C six H five O whole thrice और पी तीन और एक चार, तीन एच और तीन सी एल यहाँ पर निष्कासित हो जाएंगे। तो जब फिनॉल की क्रिया पी सी एल फाइव के साथ करवाई जाती है तो क्लोरोबेंजीन बनता है, जो फिनॉल के आधिक्य से अभिक्रिया करता है और अंततः हमें ट्राइफेनिल फास्फेट प्राप्त होता है। इसके बाद नंबर आता है फिनॉल के ऑक्सीकरण का। तो फिनॉल क्रोमिल क्लोराइड के द्वारा हाइड्रोक्विनोनों में ऑक्सीकृत हो जाती है। ये फिनॉल है, इसका ऑक्सीकरण क्रोमिल क्लोराइड से होगा, C R C R O two C L two, जो सांद्र H two S O four और K two C R two O seven के मिश्रण द्वारा उत्पन्न की जा सकती है। तो फिनॉल हाइड्रोक्विनोन में ऑक्सीकृत हो जाता है इस प्रकार से। तो क्रोमिल क्लोराइड द्वारा ऑक्सीकरण कराने पर फिनॉल हाइड्रोक्विनोन में ऑक्सीकृत हो जाता है। पोटेशियम परसल्फेट के द्वारा ऑक्सीकरण कराने पर फिनॉल का हाइड्रोक्सीकरण हो जाता है और बेंजीन डाइओल यौगिक प्राप्त होते हैं। तो हाइड्रोक्सीकरण पैरा स्थिति पर होता है, लेकिन पैरा स्थिति पर पहले से कोई समूह जुड़ा हुआ हो तो फिर ऑर्थो स्थिति पर होता है। एक फिनॉल की महत्वपूर्ण अभिक्रिया है क्लैसन संघनन या क्लैसन पुनर्विन्यास।
जब इसको 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो ये एलिल समूह ऑर्थो स्थिति पर विस्थापित हो जाता है इस प्रकार से। तो ऑर्थो का एच यहाँ चला जाएगा और ये ऑर्थो एनिल एलिल फिनॉल हमें प्राप्त होगा। लेकिन इसमें भी यदि ऑर्थो पर पहले से कोई समूह मौजूद है तो फिर एलिल समूह पैरा स्थिति पर प्रतिस्थापित होता है। जैसे यहाँ दोनों जगह पे मेथिल मेथिल जोड़ देंगे हम दोनों ऑर्थो पर, तो फिर यह एलिल समूह ऑर्थो पर नहीं जाकर पैरा पर जाएगा। तो इस प्रकार से हम एलिल समूह को फिनॉल के ऑर्थो या पैरा स्थितियों पर प्रतिस्थापित करवा सकते हैं। इस अभिक्रिया को क्लेसन पुनर्विन्यास अभिक्रिया कहते हैं। तो ये फिनॉल की मुख्य रूप से वो अभिक्रियाएं हुई है जिनमें फिनॉल का ओ सिंगल बॉन्ड एच आबंध टूटता है या C single bond O H आबंध भी टूट जाता है। अब हम फिनॉल की वो अभिक्रियाएं लेंगे जो एरोमेटिक यौगिकों की मुख्य अभिलाक्षणिक अभिक्रियाएं होती है, और वो होती है इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं। तो फिनॉल में सिंगल बॉन्ड ओ एच समूह अत्यधिक सक्रियणकारी समूह होता है। ऑक्सीजन के पास दो एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं और इसके अलावा यह हाइड्रोजन से भी इलेक्ट्रॉन आकर्षित कर सकता है। तो फिनॉल की ऑक्सीजन उच्च इलेक्ट्रॉन धनी होती है और इसके एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म बेंजीन वलय के पाई इलेक्ट्रॉनों के साथ संयुग्मन में होता है, जिसकी वजह से बेंजीन वलय इलेक्ट्रॉन धनी हो जाती है और वलय का सक्रियणकारी प्रभाव बढ़ जाता है। तो फिनॉल अत्यधिक सक्रियणकारी समूह होता है, इसीलिए आने वाले इलेक्ट्रॉन स्नेहियों को ऑर्थो व पैरा स्थितियों पर जुड़ने की ओर निर्देशित करता है। अर्थात एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं में सिंगल बॉन्ड OH समूह सक्रियणकारी तथा ऑर्थो व पैरादेशिक समूह होता है। हमने फिनॉल की अनुनादी संरचनाओं में भी देखा था कि इस पर ऑर्थो और पैरा स्थितियों पर ऋणावेश यानी उच्च इलेक्ट्रॉन घनत्व था, तो इन स्थितियों पर आसानी से आक्रमणकारी इलेक्ट्रॉन स्नेही अटैक कर सकता है। ध्रुवीय विलायकों की उपस्थिति में यदि इलेक्ट्रॉन स्नेही का आक्रमण करवाया जाता है तो अभिक्रिया बहुत फास्ट होती है और दोनों ऑर्थो और एक पैरा यानी तीनों स्थितियों पर ही इलेक्ट्रॉन स्नेही का आक्रमण हो जाता है। जबकि अध्रुवीय विलायकों में अभिक्रिया थोड़ी स्लो होती है और हमें ऑर्थो व पैरा समावेशियों के मिश्रण उत्पाद के रूप में प्राप्त होते हैं। जैसे इसमें हम बात करें सबसे पहले ब्रोमीनीकरण की, तो ये फिनॉल है, और इसकी ब्रोमीन जल के साथ में अभिक्रिया करवाएँ तो यहाँ जल एक ध्रुवीय विलायक है तो अभिक्रिया बड़ी फास्ट होगी और फिनॉल के समस्त ऑर्थो और पैरा स्थितियों पर बी आर परमाणु प्रतिस्थापित हो जाता है और हमें टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल का श्वेत अवक्षेप प्राप्त होता है। लेकिन जब फिनॉल का ब्रोमीनीकरण सी सी एल फोर या सी एच टू में घुली हुई ब्रोमीन द्वारा करवाया जाता है, ये कार्बनिक विलायक है दोनों ही, इनमें से किसी में भी घोल कर करेंगे तो अब अभिक्रिया थोड़ी स्लो होगी, तो हमें कुछ मात्रा में ऑर्थोब्रोमोफिनॉल और मैक्सिमम मात्रा में हमें पैराब्रोमोफिनॉल का मिश्रण प्राप्त होगा। तो इस प्रकार अध्रुवीय विलायकों में अभिक्रिया स्लो होती है और हमें ऑर्थो और पैरा समावेवियों के मिश्रण उत्पाद के रूप में प्राप्त होते हैं, जबकि ध्रुवीय विलायकों की उपस्थिति में अभिक्रिया बहुत फास्ट होती है क्योंकि ओ एस समूह का सक्रियणकारी प्रभाव और भी अधिक बढ़ जाता है और सभी ऑर्थो और पैरा स्थितियों पर प्रतिस्थापन होता है। इसी प्रकार फिनॉल का नाइट्रीकरण यदि तनु नाइट्रिक अम्ल के द्वारा करवाएँगे हम तो ऑर्थो और पैरा नाइट्रोफिनॉल का मिश्रण प्राप्त होगा। लेकिन जब सांद्र नाइट्रिक अम्ल और सांद्र H two S O four के मिश्रण, जिसे हम नाइट्रिकारी मिश्रण भी कहते हैं, उसके द्वारा हम फिनॉल का नाइट्रीकरण कराएँगे तो हमें टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल प्राप्त होगा, जिसे हम पिक्रिक अम्ल भी कहते हैं, जो एक अत्यंत प्रबल अम्ल है। ये फिनॉल है तो H O N O two, तो ये तनु नाइट्रिक अम्ल है। 298 पर जब ये अभिक्रिया करवाई जाती है तो ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल बनता है और इसके साथ ही मुख्य रूप से पैरानाइट्रोफिनॉल भी प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से फिनॉल का तनु नाइट्रिक अम्ल द्वारा नाइट्रीकरण कराने पर ऑर्थो और पैरानाइट्रोफिनॉल का मिक्सचर प्राप्त होता है। लेकिन सांद्र नाइट्रिक अम्ल के द्वारा सांद्र H two S O four की उपस्थिति में करवाया जाता है तो टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल यानी पिक्रिक अम्ल प्राप्त होता है और फिनॉल पर तीन तीन प्रबल इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूहों की उपस्थिति के कारण यह अत्यंत प्रबल अम्लीय प्रकृति का होता है। फिनॉल का ओ एस समूह इतना अधिक सक्रिय होता है कि इसे हम अगर फिनॉल पर प्रतिस्थापी के रूप में सल्फोनिक अम्ल या नाइट्रो जैसे समूह जुड़े हुए हों तो वो भी हेलोजन के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाते हैं। तो जो सल्फोनीकरण वगैरह में अपन काम में लेते हैं, जिनकी चर्चा हम आगे करने वाले हैं। अब इस प्रकार से अभी फिनॉल के इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं और भी पढ़ेंगे हम। फिनॉल का जो OH समूह अत्यधिक सक्रियणकारी है, इस कारण ये दुर्बल इलेक्ट्रॉन स्नेही हो जैसे CO2 chloroform के साथ भी इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं देता है, जिनकी चर्चा हम अगली क्लास में करेंगे। धन्यवाद।